ओम नमो भगवते वासुदेवाय। द्वादश मंत्र जो कहलाए, मन से मंत्र का जाप जो करते, उनके सारे काम संवरते। जब जब बढ़ा पाप का भार, तब तब हरि लिए अवतार। निज भक्तों के कष्ट को हरते, सत्य धर्म की रक्षा करते। दिल से जो हरि नाम को ध्याए, वो हरि के हरि उनके हो जाए। डूबती नैया पार लगाए, सदा भक्त पे रहते सहाय। हरि नाम का सुमिरन करते, पापी भी भव पार उतरते। सबसे प्यारा पावन नाम, सफल करे भक्तों का काम। निर्बल को श्री हरि अपनाते, दुष्ट जनों को मार गिराते। भक्त वत्सल कृपा निधान, ये हैं सब देवों में महान। शंख चक्र गदा लिए हाथ, श्री हरि हैं नाथों के नाथ। सारे देवता शीश झुकाते, नारायण नारायण गाते। शेष नाग को सैया बनाए, श्री लक्ष्मी जी पाँव दबाए। क्षीर सागर नित पाँव को धोता, हरि भजे वो हरि का होता। हरि अनंत हरि कथा अनंता, कहीं सुनहि बहुविधि सब संता। हरि का सब हरि कीर्तन करते, भव सागर से पार उतरते। जिसने भी हरि नाम को गाया, उसने श्री विष्णु को पाया। श्री हरि जी की कृपा पार, वो हैं जग के पालनहार। तुलसी दल हरि के मन भाए, जो तुलसी का भोग लगाए। श्री हरि उन पे खुश हो जाते, अपनी कृपा उन पे बरसाते। विष्णु नाम सबसे बड़ा, वेद पुराण बताए। जो इनका सुमिरन करे, जीवन धन्य हो जाए। मधुर मनोहर अति मन भावन, नाम प्रभु का सबसे पावन। जात पात पूछे नहीं कोई, हरि भजे सो हरि का होई। हयग्रीव ने पृथ्वी को उठाया, अपने संग पाताल मिलाया। लिए प्रभु वाराह अवतार, है ग्रीव का किए संहार। मधुकैटभ उत्पात मचाया, ब्रह्मा जी को बंदी बनाया। तब श्री हरि ने रच के माया, मधुकैटभ को मार गिराया। ब्रह्मा जी को मुक्त कराए, प्रजापति के प्राण बचाए। सारे देव कर जय जयकार, हरि की महिमा अपरंपार। जन्म मरण का संशय गयऊं, नाम जपत शिव अमर हो गयऊं। हरि नाम की महिमा भारी, जपते जिनको सब नर नारी। न्याय प्रिय विष्णु भगवान, संकट मोचन कृपा निधान। सिंधु सुता संग सिंधु में रहते, तीनों लोकों में विचरण करते। प्रिय गरुड़ है इनकी सवारी, जिनकी शोभा सबसे न्यारी। उड़ते रहते हैं ये नभ में, श्री हरि का अंश है सब में। हिरण्यकश्यप था समरथ पापी, जिसके डर से धरती कांपी। त्राही त्राही मची चारों ओर, चलने न पाए किसी का जोर। भक्त प्रहलाद को बहुत सताया, पर्वत से नीचे था गिराया। तनिक न प्रभु जी देर लगाए, आके भक्त की जान बचाए। फिर भी पापी नहीं था माना, अपने को भगवान था जाना। किसी का कहना कभी न माने, असुर को सारी दुनिया जाने। श्री विष्णु भगवान है जग के पालनहार, इनकी भक्ति भक्तों का सपना करे साकार। अपने नाम की रट लगवाता, मैं ही प्रभु हूँ सबको बताता। जो ना रटता उसका नाम, कर देता था काम तमाम। भक्त को खंभे से बंधवाया, पापी ने तलवार उठाया। बोला कहाँ तेरा भगवान, प्रकट हुए तब कृपा निधान। बोले कण कण मेरा वास, रहता सदा भक्तों के पास। जो भी भक्त का हित करेगा, निश्चित मेरे हाथों मरेगा। मेरे सिवा कोई कहीं न दूजा, जिसने मुझे जिस रूप में पूजा, उसने मुझे उस रूप में पाया। प्रभु ने दुष्ट असुर को बताया। कभी नहीं मैं किसी से डरता, सबकी इच्छा पूरी करता।
तू भी ना बचने पाएगा, मेरे हाथों मारा जाएगा। हिरण्यकश्यप को प्रभु उठाए, अपनी जंघा उसे लिटाए। लेके नरसिंह का अवतार, हिरण्यकश्यप का किए संहार। रावण जब उत्पात मचाया, सारे देवताओं को हराया। ग्रह नक्षत्र को बंदी बनाया, सामने कोई टिकने ना पाया। साधु संत को लगा सताने, किसी का कहना असुर न माने। करने लगा असुर शैतानी, होने लगी धर्म की हानि। साधु संतों ने किया पुकार, लिए प्रभु रामावतार। धर्म की रक्षा करने आए, देख सभी के मन हर्षाए। राम रूप में विष्णु आए, मर्यादा पुरुषोत्तम कहाए। जिनसे बड़ा है जिनका नाम, मर्यादा पुरुषोत्तम राम। अभिमानी अधम असुर करते अत्याचार, श्री विष्णु अवतार ले करते हैं संहार। रण में प्रभु रावण को मारे, संतों को संकट से उबारे। धरती का संताप मिटाए, धर्म का झंडा लहराए। तुलसी माँ जब ध्यान लगाई, पति रूप में हरि को पाई। तुलसी बिन रहे भोग अधूरा, तुलसी का सपना हुआ पूरा। श्री हरि 16 कलावतारी, ब्रज में बन के आए मुरारी। बंदी गृह में लिए अवतार, सो गए सारे पहरेदार। बंदी गृह का टूटा ताला, वासुदेव ने उन्हें संभाला। टोकरी में तब प्रभु को उठाए, यमुना जी के तट ले आए। यमुना जी ने जल को बढ़ाया, हरि ने पाँव नीचे लटकाया। पावन चरण को यमुना चूमी, मगन हो के मस्ती में झूमी। वासुदेव के सिर पे सवार, किए कृष्ण यमुना को पार। नर नारी कोई जान न पाया, हरि ही जाने हरि की माया। कृष्ण कंस को मार गिराए, धरती का संताप मिटाए। दे कर के गीता का ज्ञान, सारे जग का किए कल्याण। vishnu को जो मन से ध्याए, अंत में परम गति को पाए। भक्तों को प्रभु राह दिखाते, भव से नैया पार लगाते। श्रद्धा से हरि नाम को गाओ, मानव जीवन सफल बनाओ। हरि का कीर्तन घर में कराओ, जो मन चाहे वो फल पाओ। हरि की चरण धूलि जो पाए, तो कंकड़ हीरा हो जाए। विष्णु जी का नाम है प्यारा, रवि संजय को दिए सहारा। नैया जो डगमग डोले, हंसे बीच मझधार। लक्ष्मीपति विष्णु करे भवसागर से पार। आज गुरुवार है, विष्णु जी का वार है, ये सच्चा दरबार है। सच्चे मन से जो कोई ध्यावे उसका बेड़ा पार है।
आज गुरुवार है, विष्णु जी का वार है, ये सच्चा दरबार है। सच्चे मन से जो कोई ध्यावे उसका बेड़ा पार है।
जब जब तेरे भक्त जनों पर संकट आया है भारी, संकट आया है भारी।
जब जब तेरे भक्त जनों पर संकट आया है भारी, संकट आया है भारी।
तब तब तुम धरती पर आए चक्र सुदर्शन धारी,
चक्र सुदर्शन धारी।
सबके पालनहार है, विष्णु जी का वार है, ये सच्चा दरबार है। सच्चे मन से जो कोई ध्यावे उसका बेड़ा पार है।
आज गुरुवार है, विष्णु जी का वार है, ये सच्चा दरबार है। सच्चे मन से जो कोई ध्यावे उसका बेड़ा पार है। रे ग म ग रे सा नी नी प सा।
क्षीर सागर में शेषनाग की शैया पे लेटे रहते हैं, शैया पे लेटे रहते हैं।
क्षीर सागर में शेषनाग की शैया पे लेटे रहते हैं, शैया पे लेटे रहते हैं।
तेरी कृपा बिन तृण ना डोले, वही होता जो चाहते हैं,
वही होता जो चाहते हैं।
करन करावन हार है, विष्णु जी का वार है, ये सच्चा दरबार है। सच्चे मन से जो कोई ध्यावे उसका बेड़ा पार है।
आज गुरुवार है, विष्णु जी का वार है, ये सच्चा दरबार है, सच्चे मन से जो कोई ध्यावे उसका बेड़ा पार है।
राम रूप में आके तुमने रावण का संहार किया, रावण का संहार किया।
राम रूप में आके तुमने रावण का संहार किया, रावण का संहार किया।
कृष्ण रूप में आए तो प्रभु कंस को तुमने मार दिया,
कंस को तुमने मार दिया।
धर्म के पहरेदार हैं, विष्णु जी का वार है, ये सच्चा दरबार है। सच्चे मन से जो कोई ध्यावे उसका बेड़ा पार है।
आज गुरुवार है, विष्णु जी का वार है, ये सच्चा दरबार है, सच्चे मन से जो कोई ध्यावे उसका बेड़ा पार है। रे ग म ग रे सा नी नी प सा।
दुष्ट हिरण्यकश्यपु के डर से जब प्रहलाद पुकारा है, जब प्रहलाद पुकारा है।
दुष्ट हिरण्यकश्यप के डर से जब प्रहलाद पुकारा है, जब प्रहलाद पुकारा है।
भक्त की जान बचाई तुमने हिरण्यकश्यप को मारा है,
हिरण्यकश्यप को मारा है।
नरसिम्हा अवतार है, विष्णु जी का वार है, ये सच्चा दरबार है। सच्चे मन से जो कोई ध्यावे उसका बेड़ा पार है।
आज गुरुवार है, विष्णु जी का वार है, ये सच्चा दरबार है, सच्चे मन से जो कोई ध्यावे उसका बेड़ा पार है।
शंख चक्र गदा शोभे कर में और कमल का फूल है, और कमल का फूल है।
शंख चक्र गदा शोभे कर में और कमल का फूल है, और कमल का फूल है।
सब रत्नों से बढ़कर स्वामी आपके चरणों की धूल है,
आपके चरणों की धूल है।
जो पाए भव पार है, विष्णु जी का वार है, ये सच्चा दरबार है। सच्चे मन से जो कोई ध्यावे उसका बेड़ा पार है।
आज गुरुवार है, विष्णु जी का वार है, ये सच्चा दरबार है, सच्चे मन से जो कोई ध्यावे उसका बेड़ा पार है। आज गुरुवार है, विष्णु जी का वार है, ये सच्चा दरबार है, सच्चे मन से जो कोई ध्यावे उसका बेड़ा पार है।
हरि नाम की माला जप ले, हरि नाम की माला जप ले, पल की खबर नहीं, हो पल की खबर नहीं।
पल की खबर नहीं, पल की खबर नहीं।
अंतर घट मन को मथ ले, अंतर घट मन को मथ ले, पल की खबर नहीं, हो पल की खबर नहीं।
पल की खबर नहीं, पल की खबर नहीं।
हरि नाम की माला जप ले, हरि नाम की माला जप ले, पल की खबर नहीं, हो पल की खबर नहीं।
पल की खबर नहीं, पल की खबर नहीं।
नाम बिना ये तेरा जीवन अधूरा है।
जीवन अधूरा है, जीवन अधूरा है।
घाटा सत्संग बिना होता नहीं पूरा है।
होता नहीं पूरा है, होता नहीं पूरा है।
नाम बिना ये तेरा जीवन अधूरा है। घाटा सत्संग बिना होता नहीं पूरा है। तेरी बीती उमरिया सारी, तेरी बीती उमरिया सारी, पल की खबर नहीं, ओ पल की खबर नहीं।
पल की खबर नहीं, पल की खबर नहीं।
रिश्तेदार सारे यहाँ मतलब के यार हैं।
मतलब के यार है, मतलब के यार है।
क्यों मुंह लगाना ये तो झूठा संसार है।
झूठा संसार है, झूठा संसार है।
रिश्तेदार सारे यहाँ मतलब के यार हैं। क्यों मुंह लगाना ये तो झूठा संसार है। प्रभु नाम से प्रीत लगा ले, प्रभु नाम से प्रीत लगा ले, पल की खबर नहीं, ओ पल की खबर नहीं।
पल की खबर नहीं, पल की खबर नहीं।
पर उपकार करे जो सच्चा इंसान है,
सच्चा इंसान है वो, सच्चा इंसान है।
नाम पियाला जिसने पिया वो महान है,
पिया वो महान है जो, पिया वो महान है।
पर उपकार करे जो सच्चा इंसान है, नाम पियाला जिसने पिया वो महान है। उसकी सतगुरु करे रखवाली, उसकी सतगुरु करे रखवाली, पल की खबर नहीं, ओ पल की खबर नहीं।
पल की खबर नहीं, पल की खबर नहीं।
कितना प्यारा तन ये तेरा प्रभु ने बनाया है,
प्रभु ने बनाया है, प्रभु ने बनाया है।
माया धन सुख में तूने नाम को भुलाया है,
नाम को भुलाया है, नाम को भुलाया है।
हो कितना प्यारा तन ये तेरा प्रभु ने बनाया है, माया धन सुख में तूने नाम को भुलाया है। गुरु शरण अभूल सुधारी, गुरु शरण अभूल सुधारी, पल की खबर नहीं, ओ पल की खबर नहीं।
पल की खबर नहीं, पल की खबर नहीं।
कर्म कांड सारे बिना नाम के बेकार है।
नाम के बेकार है, नाम के बेकार है।
सेवा व्रत सुमिरन प्रभु मिलन के द्वार है।
मिलन के द्वार है, मिलन के द्वार है।
हाँ, कर्म कांड सारे बिना नाम के बेकार है। सेवा व्रत सुमिरन प्रभु मिलन के द्वार है। हरि नाम को तू अपना ले, हरि नाम को तू अपना ले, पल की खबर नहीं, पल की खबर नहीं।
पल की खबर नहीं, पल की खबर नहीं।
हरि नाम की माला जप ले, हरि नाम की माला जप ले, पल की खबर नहीं, पल की खबर नहीं।
पल की खबर नहीं, पल की खबर नहीं।
हरि नाम नहीं तो जीना क्या, हरि नाम नहीं तो जीना क्या।
हरि नाम नहीं तो जीना क्या, हरि नाम नहीं तो जीना क्या।
अमृत है हरि नाम जगत में, अमृत है हरि नाम जगत में, इसे छोड़ विषय विष पीना क्या। हरि नाम नहीं तो जीना क्या, हरि नाम नहीं तो जीना क्या।
हरि नाम नहीं तो जीना क्या, हरि नाम नहीं तो जीना क्या।
काल सदा अपने रस डोले, ना जाने कब सिर चढ़ बोले।
ना जाने कब सिर चढ़ बोले।
काल सदा अपने रस डोले, ना जाने कब सिर चढ़ बोले।
ना जाने कब सिर चढ़ बोले।
हरि का नाम जपो निश दिन तुम, हरि का नाम जपो निश दिन, इसमें अब बरस महीना क्या। हरि नाम नहीं तो जीना क्या, हरि नाम नहीं तो जीना क्या।
हरि नाम नहीं तो जीना क्या, हरि नाम नहीं तो जीना क्या।
तीरथ है हरि नाम हमारा, फिर क्यों फिरता मारा मारा।
फिर क्यों फिरता मारा मारा।
तीरथ है हरि नाम हमारा, फिर क्यों फिरता मारा मारा।
फिर क्यों फिरता मारा मारा।
अंत समय हरि नाम नावे, अंत समय प्रभु नाम नावे, तो काशी और मदीना क्या। हरि नाम नहीं तो जीना क्या, हरि नाम नहीं तो जीना क्या।
हरि नाम नहीं तो जीना क्या, हरि नाम नहीं तो जीना क्या।
आभूषण से अंग सजावे, रसना पर हरि नाम न आवे।
रसना पर हरि नाम न आवे।
आभूषण से अंग सजावे, रसना पर हरि नाम न आवे।
रसना पर हरि नाम न आवे।
देह पड़ी रह जाए यहीं पे, देह पड़ी रह जाए यहीं पे, फिर कुंडल और नगीना क्या। हरि नाम नहीं तो जीना क्या, हरि नाम नहीं तो जीना क्या।
हरि नाम नहीं तो जीना क्या, हरि नाम नहीं तो जीना क्या, हरि नाम नहीं तो जीना क्या।
श्री विष्णु सुनिए विनय, सेवक की चितलाय। कीरत कुछ वर्णन करूं, दीजे ज्ञान बताए। नमो विष्णु भगवान खरारी, कष्ट नशावन अखिल बिहारी। प्रबल जगत में शक्ति तुम्हारी, त्रिभुवन फैल रही उजियारी। सुंदर रूप मनोहर सूरत, सरल स्वभाव मोहनी मूरत। तन पर पीतांबर अति सोहत, बैजंती माला मन मोहत। शंख चक्र कर गदा बिराजे, देखत दैत्य असुर दल भाजे। सत्य धर्म मद लोभ न गाजे, काम क्रोध मद लोभ न छाजे। संत भक्त सज्जन मन रंजन, दनुज असुर दुष्टन दल गंजन। सुख उपजाए कष्ट सब भंजन, दोष मिटाए करत जन सज्जन।
पाप काट भव सिंधु तारन, कष्ट नाश कर भक्त उबारन। करत अनेक रूप प्रभु धारन, केवल आप भक्त के कारण। धरणि धेनु बन तुम ही पुकारा, तब तुम रूप राम का धारा। भार उतार असुर दल मारा, रावण आदिक को संहारा। आप वराह रूप बनाया, हिरण्याक्ष को मार गिराया। धर्मत्स्य तन सिंधु बनाया, 14 रत्नन को निकलाया। अमिलख असुरन द्वंद मचाया, रूप मोहनी आप दिखाया। देवन को अमृत पान कराया, असुरन को छवि से बहलाया। कूर्म रूप धर सिंधु मझाया, मंद्राचल गिर तुरत उठाया। शंकर का तुम फंद छुड़ाया, भस्मासुर को रूप दिखाया। वेदन को जब असुर डुबाया, कर प्रबंध उन्हें ढूंढवाया। मोहित बन कर खल ही नचाया, उस ही कर से भस्म कराया। असुर जलंधर अति बलदाई, शंकर से उनकी लड़ाई। हार पार शिव सकल बनाई, कीन सती से छल खल जाई। सुमिरन कीन तुम्हें शिवरानी, बतलाई सब विपत कहानी। तब तुम बने मुनीश्वर ज्ञानी, वृंदा की सब सुरति भुलानी। देखत तीन दनुज शैतानी, वृंदा आए तुम्हें लपटानी। हो स्पर्श धर्म क्षति मानी, हनासुर उर शिव शैतानी। तुमने ध्रुव प्रहलाद उबारे, हिरणाकुश आदिक खल मारे। गणकार आजा मिल तारे, बहुत भक्त भव सिंधु तारे। हरहु सकल संताप हमारे, कृपा करहु हर सिरजनहारे। देखहु मैं निज दर्श तुम्हारे, दीन बंधु भगतन हितकारे। चहत आपका सेवक दर्शन, करहु दया अपनी मधुसूदन। जानु नहीं योग्य जप पूजन, होय यज्ञ स्तुति अनुमोदन।
शील दया संतोष सुलक्षण, विदित नहीं व्रत बोध विलक्षण। करहु आपका किस विधि पूजन, कुमति विलोक होत दुख भीषण। करहु प्रणाम कौन विधि सुमिरन, कौन भांति मैं करहु समर्पण। सुर मुनि करत सदा सेवकाई, हर्षित रहत परम गति पाई। दीन दुखिन पर सदा सहाय, निज जन जान लेव अपनाई। पाप दोष संताप नशाओ, भव बंधन से मुक्त कराओ। सुख संपत्ति दे सुख उपजाओ, निज चरणन का दास बनाओ। निगम सदा ये विनय सुनावे, पढ़े सुने सो जन सुख पावे।
ओम नमो भगवते वासुदेवाय। प्रिय भक्तजनों, अपने भक्तजनों के संकट क्षण में दूर करें। ओम जय जगदीश हरे। पालन करता भगवान विष्णु, जो इस सृष्टि के पालन करता है, अपने भक्तों की सदा पुकार सुनते हैं, सदैव उनके सारे बिगड़े काम बनाते हैं। और संकट के एक क्षण में जब भी कोई भक्त भक्त परायण विष्णु भगवान को पुकारता है, तो एक क्षण मात्र का विलंब किए बिना भी दौड़े चलकर आते हैं और अपने भक्त को संकट से उबारते हैं। तो आइए भक्तजनों, गज और ग्राह की इस पावन कथा को सुनते हैं, जिसमें आप देखेंगे कि कैसे भक्त ने एक बार पुकारा और भगवान दौड़े चले आए। करूं मैं विष्णु का गुणगान, करूं मैं विष्णु का गुणगान। जब भक्तों पे संकट आया, जब भक्तों पे संकट आया, दूर किए भगवान। करूं मैं विष्णु का गुणगान, करूं मैं विष्णु का गुणगान।
करूं मैं विष्णु का गुणगान, करूं मैं विष्णु का गुणगान।
एक गजराज था सुंदर, वो रहता पर्वत ऊपर। प्रेम करते थे जिससे सभी जंगल के जानवर।
प्रेम करते थे जिससे सभी जंगल के जानवर।
झुंड के बीच में चलता, मस्ती में झूमता रहता। विष्णु का परम भक्त वो सदा नारायण कहता।
विष्णु का परम भक्त वो सदा नारायण कहता।
जंगल के सारे जीवों का, जंगल के सारे जीवों का करता था सम्मान। करूं मैं विष्णु का गुणगान, करूं मैं विष्णु का गुणगान,
करूं मैं विष्णु का गुणगान, करूं मैं विष्णु का गुणगान।
वो भोला भाला गजराज भगवान विष्णु का परम भक्त था। दिन में खेलता, खाता, मस्त रहता और सुबह शाम आठों याम भगवान को याद करता रहता था। भगवान विष्णु को वो अपने पिता के समान मानता था। एक दिन वो भोला भाला गजराज अपने दोस्तों के साथ एक सुंदर से सरोवर के नजदीक जा पहुंचा और सभी साथियों के साथ उस सरोवर में उतरकर पानी पानी खेलने लगा। वो सब अपनी सूंड में पानी भरते और एक दूसरे पर फेंक कर बड़े ही मजे से खेल रहे थे। झुंड के सारे हाथी एक दूजे के साथी, खेल रहे पानी पानी, शाम थी बड़ी सुहानी।
खेल रहे पानी पानी, शाम थी बड़ी सुहानी।
सूंड में पानी लेके एक दूजे पे फेंके। ग्राह ने गज के पाँव को घसीटा मुंह में लेके।
ग्राह ने गज के पाँव को घसीटा मुंह में लेके।
गज का पाँव जब ग्राह ने पकड़ा, गज का पाँव जब ग्राह ने पकड़ा, हुए सभी परेशान। करूं मैं विष्णु का गुणगान, करूं मैं विष्णु का गुणगान,
करूं मैं विष्णु का गुणगान, करूं मैं विष्णु का गुणगान।
एक बड़ा ही सुंदर गंधर्व जो देवल ऋषि के श्राप से तालाब में मगरमच्छ बन गया था, वो मगरमच्छ गजराज का पैर पकड़ लेता है और पैर पकड़कर गहरे पानी में खींचने लगता है, जिसे देखकर हाथियों का झुंड परेशान हो जाता है। मगर चूंकि पानी बहुत गहरा होता है, इस वजह से चाहकर भी कोई गज की मदद नहीं कर पाता है। ग्राह और गज के बीच घमासान लड़ाई होती है, मगर ग्राह गज का पैर छोड़ने का नाम नहीं लेता। वो बलपूर्वक गज को पानी के अंदर खींचता है और गज का आत्मविश्वास और बल धीरे धीरे जब जवाब देने लगता है तो वो हरि को पुकारता है और क्या कहता है। ग्राह ने जोर लगाया, पाँव में दांत गड़ाया, हाथी के बहते लहू को वो पीकर प्यास बुझाया।
हाथी के बहते लहू को वो पीकर प्यास बुझाया।
ग्राह और गज के बीच में युद्ध हुआ बड़ा भयंकर, पी के गजराज के खून को ग्राह बन गया ताकतवर।
पी के गजराज के खून को ग्राह बन गया ताकतवर।
श्री हरि को तब गज ने पुकारा, श्री हरि को तब गज ने पुकारा, संकट में थे प्राण, करूं मैं विष्णु का गुणगान, करूं मैं विष्णु का गुणगान।
करूं मैं विष्णु का गुणगान, करूं मैं विष्णु का गुणगान।
प्रिय भक्तों, ग्राह और गज के बीच बहुत ही भीषण लड़ाई होती है और ये लड़ाई 6 महीने तक चलती है। ग्राह दिनों दिन गज का खून पीकर ताकतवर होता जाता है और खून बहने से गजराज कमजोर होता जाता है। अंत में गजराज को जब ऐसा महसूस होने लगा कि वो इस युद्ध को नहीं जीत पाएगा और वो मारा ही जाएगा, तो वो भक्त वत्सल भगवान विष्णु को करुणा भाव से पुकारता है और क्या कहता है, आइए सुनते हैं। प्राण संकट में पाकर गज ने विष्णु को पुकारा, विष्णु जी दौड़े आए, चक्र से ग्राह को मारा।
विष्णु जी दौड़े आए, चक्र से ग्राह को मारा।
ग्राह गंधर्व बन गया, हरि की शरण में आया। हरि को पिछले जन्म की वो सारी बात बताया।
हरि को पिछले जन्म की वो सारी बात बताया।
दोनों को वैकुंठ मिले, दोनों को वैकुंठ मिले, विष्णु ने दिया वरदान। करूं मैं विष्णु का गुणगान, करूं मैं विष्णु का गुणगान,
करूं मैं विष्णु का गुणगान, करूं मैं विष्णु का गुणगान।
प्रिय भक्तजनों, भक्त वत्सल भगवान भक्त के मन की बात जानते हैं और भला भक्त जब संकट में हो और भगवान को पुकारे तो भगवान कैसे नहीं आते। और इस कथा के लेखक पंडित संजय तिवारी जी कहते हैं, अपने भक्तजनों के संकट क्षण में दूर करें। ओम जय जगदीश हरे, ओम जय जगदीश हरे।
लक्ष्मीपति जय लक्ष्मीपति।
सृष्टि के पालन करता करुणामय कृपा निधान की।
सृष्टि के पालन करता करुणामयी कृपा निधान की।
जय विष्णु भगवान की, जय जय विष्णु भगवान की।
जय विष्णु भगवान की, जय जय विष्णु भगवान की।
सृष्टि के पालन करता करुणामय कृपा निधान की।
सृष्टि के पालन करता करुणामयी कृपा निधान की।
जय विष्णु भगवान की, जय जय विष्णु भगवान की।
जय विष्णु भगवान की, जय जय विष्णु भगवान की।
सबके संकट दूर करे, ओम जय जगदीश हरे।
सबके संकट दूर करे, ओम जय जगदीश हरे।
पृथ्वी की रक्षा के लिए प्रभु ने वराह अवतार लिया। अति बलशाली हिरण्याक्ष का पल भर में संहार किया।
पृथ्वी की रक्षा के लिए प्रभु ने वराह अवतार लिया। अति बलशाली हिरण्याक्ष का पल भर में संहार किया।
खोज के पृथ्वी को जब लाए, देव अंबर से फूल बरसाए।
खोज के पृथ्वी को जब लाए, देव अंबर से फूल बरसाए।
जीवन सफल हो जाए ऐसी महिमा। जय विष्णु भगवान की।
जय विष्णु भगवान की, जय जय विष्णु भगवान की।
सबके संकट दूर करे, ओम जय जगदीश हरे।
सबके संकट दूर करे, ओम जय जगदीश हरे।
जब बढ़ा अत्याचार कंस का, कृष्ण रूप में प्रभु आए। कंस को मार के कृष्ण जी सबको प्रेम की भाषा सिखलाए।
जब बड़ा अत्याचार कंस का, कृष्ण रूप में प्रभु आए। कंस को मार के कृष्ण जी सबको प्रेम की भाषा सिखलाए।
काल ने महाभारत करवाया, कृष्ण ने धर्म ध्वजा लहराया।
काल ने महाभारत करवाया, कृष्ण ने धर्म ध्वजा लहराया।
जानते हैं सब लोग ये बातें सारी वेद पुराण की।
जानते हैं सब लोग ये बातें सारी वेद पुराण की।
जय विष्णु भगवान की जय, जय विष्णु भगवान की।
जय विष्णु भगवान की जय, जय विष्णु भगवान की।
सबके संकट दूर करे, ओम जय जगदीश हरे।
सबके संकट दूर करे, ओम जय जगदीश हरे।
धरती का संताप मिटाने राम जी का अवतार लिए। राक्षस राज रावण को मार के संतों का उद्धार किए।
धरती का संताप मिटाने राम जी का अवतार लिए। राक्षस राज रावण को मार के संतों का उद्धार किए।
राम प्रभु मर्यादा सिखलाए, सबके दिल में राम समाए।
राम प्रभु मर्यादा सिखलाए, सबके दिल में राम समाए।
वचन निभाने को श्री राम जी बाजी लगाए जानकी।
वचन निभाने को श्री राम जी बाजी लगाए जानकी।
जय विष्णु भगवान की जय, जय विष्णु भगवान की।
जय विष्णु भगवान की जय, जय विष्णु भगवान की।
सबके संकट दूर करे, ओम जय जगदीश हरे।
सबके संकट दूर करे, ओम जय जगदीश हरे। तेरे जय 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 विष्णु।
नरसिंह रूप किए धारण प्रभु भक्त की जान बचाने को। भक्तों के प्रतिपालक है प्रभु दिखा दिए ये जमाने को।
नरसिंह रूप किए धारण प्रभु भक्त की जान बचाने को। भक्तों के प्रतिपालक है प्रभु दिखा दिए ये जमाने को।
प्रभु जी हिरण्यकश्यप को मारे, परम भक्त प्रहलाद को बारे।
प्रभु जी हिरण्यकश्यप को मारे, परम भक्त प्रहलाद को उबारे।
बात निराली मेरे प्रभु के आन बान और शान की।
बात निराली मेरे प्रभु के आन बान और शान की।
जय विष्णु भगवान की जय, जय विष्णु भगवान की।
जय विष्णु भगवान की जय, जय विष्णु भगवान की।
सबके संकट दूर करे ओम जय जगदीश हरे।
सबके संकट दूर करे ओम जय जगदीश हरे। सबके संकट दूर करे ओम जय जगदीश हरे। सबके संकट दूर करे ओम जय जगदीश हरे।
उम्र धीरे धीरे चली जा रही है, उम्र धीरे धीरे, पल पल ये आठों पहर धीरे धीरे, पल पल ये आठों पहर धीरे धीरे
चली जा रही है उम्र धीरे धीरे, चली जा रही है उम्र धीरे धीरे।
अनमोल मानव जीवन व्यर्थ ना गवाना, थोड़ा सा ध्यान प्रभु चरण में लगाना।
अनमोल मानव जीवन व्यर्थ ना गवाना, थोड़ा सा ध्यान प्रभु चरण में लगाना। सुमिरन का कर ले सफर धीरे धीरे, सुमिरन का कर ले सफर धीरे धीरे।
चली जा रही है उम्र धीरे धीरे, चली जा रही है उम्र धीरे धीरे।
फिरता भटकता है क्यों हुआ है दीवाना, बैठा वो तेरे भीतर क्यों न पहचाना। फिरता भटकता है क्यों हुआ है दीवाना, बैठा वो तेरे भीतर क्यों न पहचाना। संशय का हटा दे भंवर धीरे धीरे, संशय का हटा दे भंवर धीरे धीरे।
चली जा रही है उम्र धीरे धीरे, चली जा रही है उम्र धीरे धीरे।
यही रह जाने तेरे महल धन दौलत, आएगा यम मिले क्षण की न मोहलत। हो यही रह जाने तेरे महल धन दौलत, आएगा यम मिले क्षण की न मोहलत। पाले तू राम रतन धीरे धीरे, पाले तू राम रतन धीरे धीरे।
चली जा रही है उम्र धीरे धीरे,
चली जा रही है भैया उम्र धीरे धीरे।
ओम नमो भगवते वासुदेवाय। अपने भक्त पालन करता भगवान विष्णु जो इस सृष्टि के पालन करता है, अपने भक्तों की सदा पुकार सुनते हैं, सदैव उनके सारे बिगड़े काम बनाते हैं। और संकट के क्षण में जब भी कोई भक्त भक्त परायण विष्णु भगवान को पुकारता है तो एक क्षण मात्र का विलंब किए बिना भी दौड़े चलकर आते हैं और अपने भक्त को संकट से उबारते हैं। तो आइए भक्तजनों, गज और ग्राह की इस पावन कथा को सुनते हैं, जिसमें आप देखेंगे कि कैसे भक्त ने एक बार पुकारा और भगवान दौड़े चले आए।
ओम नमो भगवते वासुदेवाय, ओम नमो भगवते वासुदेवाय।
करूं मैं विष्णु का गुणगान, करूं मैं विष्णु का गुणगान।
करूं मैं विष्णु का गुणगान, करूं मैं विष्णु का गुणगान।
जब भक्तों पे संकट आया, जब भक्तों पे संकट आया, दूर किए भगवान। करूं मैं विष्णु का गुणगान, करूं मैं विष्णु का गुणगान।
करूं मैं विष्णु का गुणगान, करूं मैं विष्णु का गुणगान।
एक गजराज था सुंदर, वो रहता पर्वत ऊपर, प्रेम करते थे जिससे सभी जंगल के जानवर।
प्रेम करते थे उससे सभी जंगल के जानवर।
झुंड के बीच में चलता, मस्ती में झूमता रहता। विष्णु का परम भक्त वो सदा नारायण कहता।
विष्णु का परम भक्त वो सदा नारायण कहता।
जंगल के सारे जीवों का, जंगल के सारे जीवों का करता था सम्मान। करूं मैं विष्णु का गुणगान, करूं मैं विष्णु का गुणगान।
करूं मैं विष्णु का गुणगान, करूं मैं विष्णु का गुणगान।
वो भोला भाला गजराज भगवान विष्णु का परम भक्त था। दिन में खेलता खाता मस्त रहता और सुबह शाम आठों याम भगवान विष्णु को याद करता रहता था। भगवान विष्णु को वो अपने पिता के समान मानता था। एक दिन वो भोला भाला गजराज अपने दोस्तों के साथ एक सुंदर से सरोवर के नजदीक जा पहुंचा और सभी साथियों के साथ उस सरोवर में उतरकर पानी पानी खेलने लगा। वो सब अपनी सूंड में पानी भरते और एक दूसरे पर फेंक कर बड़े मजे से खेल रहे थे। झुंड के सारे हाथी एक दूजे के साथी, खेल रहे पानी पानी, शाम थी बड़ी सुहानी।
खेल रहे पानी पानी, शाम थी बड़ी सुहानी।
सूंड में पानी लेके एक दूजे पे फेंके, ग्राह ने गज के पांव को घसीटा मुंह में लेके।
ग्राह ने गज के पाँव को घसीटा मुँह में लेके।
गज का पांव जब ग्राह ने पकड़ा, गज का पांव जब गुणगान, करूं मैं विष्णु का गुणगान।
करूं मैं विष्णु का गुणगान, करूं मैं विष्णु का गुणगान।
एक बड़ा ही सुंदर गंधर्व जो देवल ऋषि के शाप से तालाब में मगरमच्छ बन गया था, वो मगरमच्छ गजराज का पैर पकड़ लेता है और पैर पकड़कर गहरे पानी में खींचने लगता है, जिसे देखकर हाथियों का झुंड परेशान हो जाता है। मगर चूंकि पानी बहुत गहरा होता है, इस वजह से चाह कर भी कोई ग्राह की मदद नहीं कर पाता है। ग्राह और गज के बीच घमासान लड़ाई होती है, मगर ग्राह गज का पैर छोड़ने का नाम नहीं ले रहा होता है। वो बलपूर्वक गज को पानी के अंदर खींचता है और गज का आत्मविश्वास और बल धीरे धीरे जब जवाब देने लगता है तो वो हरि को पुकारता है। ग्राह ने जोर लगाया, पांव में दांत गड़ाया, हाथी के बहते लहू को वो पीकर प्यास बुझाया।
हाथी के बहते लहू को वो पीकर प्यास बुझाया।
ग्राह और गज के बीच में युद्ध हुआ बड़ा भयंकर, पी के गजराज के खून को ग्राह बन गया ताकतवर।
पी के गजराज के खून को ग्राह बन गया ताकतवर।
श्री हरि को तब गज ने पुकारा, श्री हरि को तब गज ने पुकारा, संकट में थे प्राण, करूं मैं विष्णु का गुणगान, करूं मैं विष्णु का गुणगान।
करूं मैं विष्णु का गुणगान, करूं मैं विष्णु का गुणगान।
ग्राह और गज के बीच बहुत ही भीषण लड़ाई होती है। ये लड़ाई 6 महीनों तक चलती है। ग्राह दिनों दिन गज का खून पीकर ताकतवर होता जाता है और खून बहने से गजराज कमजोर होता जाता है।
अंत में गजराज को जब ऐसा महसूस होने लगा कि वो इस युद्ध को नहीं जीत पाएगा और वो मारा ही जाएगा, तो वो भक्त वत्सल भगवान विष्णु को करुणा भाव से पुकारता है। और आगे क्या होता है? प्राण संकट में पाकर गज ने विष्णु को पुकारा, विष्णु जी दौड़े आए, चक्र से ग्राह को मारा।
विष्णु जी दौड़े आए, चक्र से ग्राह को मारा।
ग्राह गंधर्व बन गया, हरि की शरण में आया। हरि को पिछले जन्म की वो सारी बात बताया।
हरि को पिछले जन्म की वो सारी बात बताया।
वरदान करूं मैं विष्णु का गुणगान, करूं मैं विष्णु का गुणगान।
करूं मैं विष्णु का गुणगान, करूं मैं विष्णु का गुणगान, करूं मैं विष्णु का गुणगान, करूं
भक्त वत्सल भगवान भक्त के मन की बात जानते हैं। और भला भक्त जब संकट में हो और भगवान को पुकारे तो भगवान कैसे नहीं आते। और इस कथा के लेखक पंडित संजय तिवारी कहते हैं कि अपने भक्त जनों के संकट क्षण में दूर करे। ओम जय जगदीश हरे, ओम जय जगदीश हरे।
दुनिया के पालनहार श्री हरि विष्णु जी।
दुनिया के पालनहार श्री हरि विष्णु जी।
सिंधु सुता संग सिंधु में रहते,
सिंधु सुता संग सिंधु में रहते।
लिए कई अवतार श्री हरि विष्णु जी।
दुनिया के पालनहार श्री हरि विष्णु
प्रलय काल मत्स्य रूप में आए, सप्त ऋषि सत्यव्रत को बचाए।
सप्त ऋषि सत्यव्रत को बचाए।
प्रलय काल मत्स्य रूप में आए, सप्त ऋषि सत्यव्रत को बचाए।
सप्त ऋषि सत्यव्रत को बचाए।
हयग्रीव का किए संहार श्री हरि विष्णु जी।
दुनिया के पालनहार श्री हरि विष्णु जी।
सागर मंथन को कच्छप बन के आए, पीठ पे मंदराचल पर्वत उठाए।
पीठ पे मंदराचल पर्वत उठाए।
सागर मंथन को कच्छप बन के आए, पीठ पे मंदराचल पर्वत उठाए।
पीठ पे मंदराचल पर्वत उठाए।
करन करावन, करन करावन हार श्री हरि विष्णु जी।
दुनिया के पालनहार श्री हरि विष्णु जी।
धर के वाराह रूप प्रभु जब आए, हिरण्याक्ष को मारे पृथ्वी बचाए।
हिरण्याक्ष को मारे पृथ्वी बचाए।
धर के वाराह रूप प्रभु जब आए, हिरण्याक्ष को मारे पृथ्वी बचाए।
हिरण्याक्ष को मारे पृथ्वी बचाए।
जय विजय, जय विजय का किए उद्धार श्री हरि विष्णु जी।
दुनिया के पालनहार श्री हरि विष्णु जी।
भक्त प्रहलाद पे संकट जब आया, नरसिंह रूप तब प्रभु ने बनाया।
नरसिंह रूप तब प्रभु ने बनाया।
भक्त प्रहलाद पे संकट जब आया, नरसिंह रूप तब प्रभु ने बनाया।
नरसिंह रूप तब प्रभु ने बनाया।
हिरण्यकश्यप हिरण्यकश्यप दिए मार श्री हरि विष्णु जी।
दुनिया के पालनहार श्री हरि विष्णु जी।
वामन रूप में बलि को तारे, परशुराम बन असुर संहारे।
परशुराम बने असुर संहारे।
वामन रूप में बलि को तारे, परशुराम बन असुर संहारे।
परशुराम बने असुर संहारे।
जाने जाने सकल संसार श्री हरि विष्णु जी।
दुनिया के पालनहार श्री हरि विष्णु जी।
रामावतार में असुर मिटाए, प्रेम का पाठ कृष्ण बन मिटाए, प्रेम का पाठ कृष्ण बन के पढ़ाए।
प्रेम का पाठ कृष्ण बन के पढ़ाए।
बुद्ध रूप में बाटे संस्कार श्री हरि विष्णु जी।
दुनिया के पालनहार श्री हरि विष्णु जी।
कलयुग में पापों का विस्तार होगा, अंत समय कल्कि अवतार होगा।
अंत समय कल्कि अवतार होगा।
कलयुग में पापों का विस्तार होगा, अंत समय कल्कि अवतार होगा।
अंत समय कल्कि अवतार होगा।
पाप मिटाए हर बार श्री हरि विष्णु जी।
दुनिया के पालनहार श्री हरि विष्णु जी।